पहले माँ बाप को दौलत ही समझते थे हम, आज दौलत को ही माँ बाप समझ बैठे हैं। जो अपने घर के बुजुर्गों की करे अनदेखी, मेरा दावा है कि वो आगे बढ़ नहीं सकते। मेरा मन था उस वक्त जिस समय सारे लोग यहाँ बैठे हुए थे मैं भी कविता पाठ करूं, लेकिन सच बताएं आपको, जिस वक्त ये भरा हुआ था पूरा हॉल, उस समय भी कविता सुनने वाले इतने ही थे जितने इस समय हैं। कुछ पार्टी का प्रोटोकॉल था, कुछ कैसा था, सब लोग अपने अपना वारी पूरी करके चले गए, लेकिन कविता के लोग बैठे हुए हैं।
जिनको जल्दी थी वो चले गए।
हाँ, कुछ मजबूरियां होती हैं हर एक की। दिल बीमार सही हो वो दवाएं दे दे, मैं सब पे प्यार लुटाऊं वो दुआएं दे दे। ऐ मेरे रब मैं सांस सांस में महक जाऊं, ऐ मेरे रब मैं सांस सांस में महक जाऊं, मेरी आवाज की खुशबू को हवाएं दे दे। बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे आपसे इतनी तालियों की भी उम्मीद नहीं थी जितनी आपने बजा दी।
अरे अकेले बजाएंगे, सुनाओ।
अब आप सिर्फ कविता सुनने आए हैं और सिर्फ मेरे लिए बैठे, ये मुझे इतना संतोष है, मुझे अब कोई गलतफहमी नहीं है। मैं पढ़ता हूँ। आज शांति से कविता की स्थापना कैसे हो सकती है, अमन अक्षर ने बताया। आपने जिस प्यार से अमन अक्षर को सुना, आज वो बधाई का पात्र है, आपको उसके लिए तालियां बजानी चाहिए। अटल जी भी कहा करते थे कि दुश्मन को कभी कमजोर मत समझिए। मेरे दादाजी भी अक्सर कहा करते थे कि कभी किसी को कमजोर मत समझिए, कभी किसी को छोटा मत समझिए। अगर आप किसी को छोटा समझ रहे हैं तो या तो आप उसे बहुत दूर से देख रहे हैं या फिर आप उसे बहुत गुरूर से देख रहे हैं।
गुरूर जिसने अपने ज़हन में पाला होगा, गुरूर जिसने अपने ज़हन में पाला होगा, खुली हो खिड़कियां फिर भी न उजाला होगा। खुद की परछाइयां जब कद से बड़ी हो जाएं, खुद की परछाइयां जब कद से बड़ी हो जाएं, उसका सूरज समझ लो डूबने वाला होगा, उसका सूरज समझ लो डूबने वाला होगा। आसमां छू लो अगर तुम तो भूल मत जाना, आसमां छू लो अगर तुम तो भूल मत जाना, ये ही डोला गुरूर का है झूल मत जाना। करो भला जो किसी का तो याद मत रखना, करो भला जो किसी का तो याद मत रखना, करे तुम्हारा भला उसको भूल मत जाना। मुझे संतोष है कि आप मुझे बिना कहे तालियां बजा रहे हैं। ये ऊपर वाले की बड़ी मेहरबानी है मेरे ऊपर। जो हाथ थाम लो वो फिर न छूटने पाए, जो हाथ थाम लो वो फिर न छूटने पाए, प्यार की दौलतें कोई न लूटने पाए। अब मुझे बता दीजिएगा कि मुझे थके हुए लोग नहीं मिले, मुझे बिल्कुल फ्रेश लोग मिले। प्यार की दौलतें कोई न लूटने पाए, जब भी छू लो बुलंदियां तो ध्यान ये रखना, जब भी छू लो बुलंदियां तो ध्यान ये रखना, जमीन से पाँव का रिश्ता न टूटने पाए, जमीन से पाँव का रिश्ता न टूटने पाए। आपकी इजाजत हो तो एक मुक्तक और पढ़ दूं, शुक्रिया।
हम तो वरदान को ही शाप समझ बैठे हैं, हम तो वरदान को ही शाप समझ बैठे हैं, सामने पुण्य है और पाप समझ बैठे हैं। ये डिटोरिएशन का युग है दोस्तों। इस समय इस समय पतन का युग चल रहा है, चाहे वो सामाजिक पतन हो या आध्यात्मिक पतन हो या पारिवारिक पतन हो। मैं आपसे पारिवारिक पतन पर कुछ गुफ्तगू करूंगा इस समय। हम तो वरदान को ही शाप समझ बैठे हैं, सामने पुण्य है और पाप समझ बैठे हैं। पहले माँ बाप को दौलत ही समझते थे हम, पहले माँ बाप को दौलत ही समझते थे हम, आज दौलत को ही माँ बाप समझ बैठे हैं। यहाँ मेरी बुजुर्ग पीढ़ी भी बैठी हुई है, मेरे नौजवान दोस्त भी बैठे हैं। कुछ उन नौजवान दोस्तों से माफी मांगते हुए चार पंक्तियां पढ़ता हूं। बदलते वक्त में ये कैसा दौर आया है, बदलते वक्त में ये कैसा दौर आया है, हम ही से दूर हो रहा हमारा साया है। जो नौजवान बच्चे अपने माँ बाप से कहते कि खामोश हो जाइए, बहुत ज़्यादा बोलते हैं आप इन दिनों, कम बोलना चाहिए। हम थोड़े से लायक क्या हुए, अपने माँ बाप को नालायक समझने लगते हैं। बदलते वक्त में ये कैसा दौर आया है, हम ही से दूर हो रहा हमारा साया है। आज हम उनकी जुबां पर लगा रहे बंदिश, आज हम उनकी जुबां पर लगा रहे बंदिश, जिन बुजुर्गों ने हमें बोलना सिखाया।
इस सभागार में जितने श्रोता हैं सब मुझे प्यार से सुन रहे हैं, आप सबका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। और जिस तरीके से कविता को सुना जाना चाहिए आप पूरा सम्मान दे रहे हैं। एक दिल का छाला और फोड़ता हूं दोस्तों। लकीरें हाथ की जो अपनी पढ़ नहीं सकते, लकीरें हाथ की जो अपनी पढ़ नहीं सकते, हवा खिलाफ हो तो उससे लड़ नहीं सकते। दोस्तों, अगर बात अच्छी और सच्ची लगे तो मुझे सबसे ज्यादा हौसला चाहिए आपका। हवा खिलाफ हो तो उससे लड़ नहीं सकते, जो अपने घर के बुजुर्गों की करे अनदेखी, जो अपने घर के बुजुर्गों की करे अनदेखी, मेरा दावा है कि वो आगे बढ़ नहीं सकते। और चार पंक्तियां मैं अपने बुजुर्गों के लिए भी कहना चाहूंगा। जिंदगी अपनी बना लीजिए हवन की तरह, जिंदगी अपनी बना लीजिए हवन की तरह, प्यार गैरों पे भी बरसाइए सावन की तरह, प्यार गैरों पे भी बरसाइए सावन की तरह। कल को औलाद देख सकती है चेहरा जिसमें, कल को औलाद देख सकती है चेहरा इसमें, खुद को रखिएगा साफ पोंछ के दर्पण की तरह, खुद को रखिएगा साफ पोंछ के दर्पण की तरह। मैं जानता हूं कि मैं बहुत अतिक्रमण कर रहा हूं समय का, और मैं गीत पढ़ता हूं और साध्वी दीदी मेरे कारण यहाँ रुकी हैं, वरना उनको बहुत दूर जाना है। मैं एक ब्रिज का रहने वाला हूं, इसलिए कृष्ण से मेरा बहुत ज़्यादा संबंध रहा है। हर गीत में कृष्ण कहीं ना कहीं आ जाते हैं। मैं शुरुआत करता हूँ एक गीत की, और सुनिएगा जी, इसीलिए शुरुआत कर रहा हूँ, वहाँ का काम तो हो चुका। ताली बजा दीजिए एक बार, शुरुआत कर दीजिए।
तन तुम्हारा अगर राधिका बन सके, तन तुम्हारा अगर राधिका बन सके, मन मेरा फिर तो घन श्याम हो जाएगा। दाद तो अब चाहिए आपसे। मन मेरा फिर तो घन श्याम हो जाएगा, मेरे होठों की वंशी जो बन जाओ तुम, मेरे होठों की वंशी जो बन जाओ तुम, सारा संसार ब्रिज धाम हो जाएगा। तन तुम्हारा अगर राधिका बन सके। बंद पड़ता कि तुम अगर स्वर बनो राग बन जाऊं मैं, तुम अगर स्वर बनो राग बन जाऊं मैं, तुम रंगोली बनो भाग बन जाऊं मैं, तुम दिवाली तो मैं भी जलूं दीप सा, तुम दिवाली तो मैं भी जलूं दीप सा, तुम तपस्या तो बैराग बन जाऊं मैं। देखिए शब्दों का चमत्कार दिखाता हूं। तुम दिवाली तो मैं भी जलूं दीप सा, तुम तपस्या तो बैराग बन जाऊं मैं, नींद बनकर अगर आ सको आंख में, नींद बनकर अगर आ सको आंख में, मेरी पलकों को आराम हो जाएगा। तन तुम्हारा अगर राधिका बन सके, मन मेरा फिर तो घन श्याम हो जाएगा, मेरे होठों की वंशी को बन जाओ तुम। गीत का अगला बंद पढ़ता हूँ और इसमें नायिका से बात करने की कोशिश है। मेरी कोशिश में आप भी थोड़ी सी कोशिश मिलाइएगा तो इस कोशिश कामयाब हो सकती है।
क्या कहने चाचा, डाल दो डाल दो डाल दो।
मैं मना लूंगा तुम रूठ कर देख लो। अब आप ये मल्टी डायमेंशनल पंक्तियां हैं। अब आप ये समझिए कि मैं नायिका से बात कर रहा हूं और अपने बांके बिहारी के सामने भी बैठा हूं।
मैं मना लूंगा तुम रूठ कर देख लो, जोड़ लूंगा तुम्हें टूट कर देख लो। हूं तो नादान फिर भी मैं इतना नहीं, हूं तो नादान फिर भी मैं इतना नहीं, थाम लूंगा तुम्हें छूट कर देख लो। हूं तो नादान फिर भी मैं इतना नहीं, थाम लूंगा तुम्हें छूट कर देख लो। मेरी धड़कन से धड़कन मिला लो जरा। अद्भुत है ना? मेरी धड़कन से धड़कन मिला लो जरा, जो भी कुछ खास है आम हो जाएगा। तन तुम्हारा अगर राधिका बन सके, मन मेरा फिर तो घन श्याम हो जाएगा। मेरे होठों की वंशी जो बन जाओ तुम। गीत की अंतिम पंक्तियां पढ़ता हूं कि दिल के पिंजरे में कुछ पाल कर देखते, दिल के पिंजरे में कुछ पाल कर देखते, खुद को शीशे में फिर ढाल कर देखते। शांति मिलती सुलगते बदन पर अगर, शांति मिलती सुलगते बदन पर अगर, मेरी आंखों का जल डाल कर देखते, मेरी आंखों का जल डाल कर देखते। जिससे अपने प्रभु की कृपा न मिल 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 पा रही हो, या जिस किसी आपकी महबूबा से आपको मोहब्बत न मिल पा रही हो, उसको ये पंक्ति सुना दीजिए। शांति मिलती सुलगते बदन पर अगर, मेरी आंखों का जल डाल कर देखते, एक बदरी ही बनकर बरस दो जरा, एक बदरी ही बनकर बरस दो जरा, वरना सावन भी बदनाम हो जाएगा। तन तुम्हारा अगर राधिका बन सके, मन मेरा फिर तो घन श्याम हो जाएगा। मेरे होठों की वंशी जो बन जाओ तुम, सारा संसार ब्रिज धाम हो जाएगा। तन तुम्हारा अगर राधिका बन सके।
देखिए, अब मेरा एक अनुरोध स्वीकार कर लीजिए, साध्वी जी को जाने दीजिएगा, उनको बहुत दूर जाना है। और शिलेश गौतम पढ़ेंगे पाँच मिनट, उसके बाद कविता पढ़ेगी, फिर मैं पढ़ूंगा, क्योंकि कविता का काव्यपाठ अधूरा रह गया था। विधानसभा अध्यक्ष जी की प्रोटोकॉल में उन्होंने जल्दी पढ़ दिया था, वो उनका क्रम नहीं था। एक बार शिलेश गौतम माइक पे आए और अपना काव्यपाठ करें, और साध्वी दीदी को अगर जाना है तो निकल जाएं, और या फिर बैठना चाहे तो बैठ जाएं।